नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.pushpendra Kumar स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज बात करेंगे हम फेस पे, चीक्स पे या शोल्डर्स पे, चेस्ट पे या ब्रेस्ट पे। आपने देखा होगा कि एक मोटे मोटे एक्ने जैसे, एक्ने नहीं होते लेकिन एक्ने से थोड़ा सा मोटा मोटा सा स्पॉट से इस तरीके से बन जाते हैं, जिनको हम कीलोइड स्कार्स बोलते हैं, कीलोइड बोलते हैं। थोड़ा हार्ड होता है दबाने में, ना कुछ उनसे विशेष निकलता है, बड़ा भद्दा लगता है दिखने में। तो ऐसी कंडीशन में कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन्स हैं जो आपको इन चीज़ों से राहत दे सकती हैं, जल्दी इन चीज़ों की रिकवरी कर सकती हैं। हमने भी हमारे क्लिनिक में ऐसे पेशेंट देखे हैं। एक्चुअली में बहुत टिपिकल कंडीशन होती है तो ऑलरेडी पेशेंट होम्योपैथी पे जाता ही नहीं है, क्योंकि उसको लगता है कि मुझे सर्जन या बड़े स्पेशलिस्ट से मिल लेना चाहिए, क्योंकि बड़ा घबराया हुआ रहता है और तसल्ली नहीं होती कि क्या होम्योपैथी में इसका इलाज भी नहीं होता, नॉलेज भी नहीं हो पाती हर पेशेंट को कि वाकई में होम्योपैथी कहाँ तक किस तरीके से सही कर सकती है। लेकिन जितने भी हमारे पास पेशेंट आए, हमने उनको मेडिसिन दी हैं, वो स्कार्स वहीं के वहीं सेटल हो गए हैं, किसी तरीके का कोई स्पॉट वगैरह ऐसा कुछ नहीं पड़ा, किसी तरीके का कोई कट वगैरह ऐसा कुछ नहीं लगाया कि उसमें से कुछ नीडल से या किसी तरीके के ब्लेड से कट करके हम कुछ निकाल रहे हैं। कुछ मेडिसिन्स हैं, वैसा तीन चार महीने लग जाते हैं ऐसी चीज़ों को सही करने में। जनरली बाकी किसी को ज़्यादा प्रॉब्लम है तो समय ज़्यादा भी लग सकता है। जो मेडिसिन मैंने यूज़ की है मेरे क्लिनिक पे, वो मैं आपको बता रहा हूँ कि स्पॉट्स है इस तरीके का, थोड़ा थोड़ा सा ऊंचा ऊंचा लग रहा है, ऐसे एक्ने मोटा मोटा हो गया इस तरीके से, दर्द भी रहता है उसमें, फेस बहुत गंदा गंदा लग, लगने लग जाता है। तो ऐसी कंडीशन में मैंने रेडनेस थी, हार्ड था, बहुत ज़्यादा रेड भी नहीं था, पस वगैरह बिल्कुल भी नहीं था उसमें, टच करने पे दर्द भी आता था, एक होता था सही, कुछ दिन बाद दूसरा भी बन जाता था फेस पे। ऐसे एक पेशेंट थे, एक बिटिया आई थी, अठारह बीस साल की होगी, उसको मैंने दिया कलकेरिया sulf30 सुबह शाम सुबह शाम रेगुलर रखी, उसी के साथ Thuja 30 सुबह शाम सुबह शाम वही दस दस बूंदें पानी मिक्स करके या ऑन टंग दो से पाँच बूंद आप ले सकते हैं। हार्डनेस बहुत ज़्यादा है और नए नहीं निकल रहे हों तो कलकेरिया sulf30 सुबह शाम सुबह शाम और Silicea 30, Calcarea sulph 30, Silicea 30। सुबह शाम सुबह शाम 10 मिनट के अंदर से आप रेगुलर यूज़ कीजिए। सॉफ्ट होके वो चीज़ें वहीं की वहीं ख़त्म होने लग जाती हैं। विशेष और कोई ट्रीटमेंट मैंने ना तो दिया ना ही मुझे ज़रूरत पड़ी, क्योंकि इन्हीं चीज़ों से मुझे आराम महसूस हो गया और वो कंप्लीट ख़त्म हो गए। तो दोस्तों कीलोइड स्कार्स के लिए ये तीन मेडिसिन जिनका मैं हर पेशेंट पे एक फॉर्मूला बन चुका है कि इस तरीके की समस्या है तो इनसे आराम आएगा ही आएगा। बाकी आप और मेरे बीच में सिर्फ एक वीडियो का कम्युनिकेशन है। मैं ये नहीं कहता कि ये फॉर्मूला सब पे अप्लाई होगा, लेकिन आराम ज़रूर देगा, इतना ज़रूर विश्वास है मुझे। इसीलिए मैं आज इन मेडिसिन्स को इस प्रॉब्लम के लिए आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। उम्मीद है आपको भी लाभ होगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।